वैसे तो सरकारे अपनी रियायाय के स्वास्थ के लिए हर संभव परियास करती हैं परंतु सामाजिक संस्थाएं भी किसी से पीछे नहीं रहती हैं आज हम बात कर रहे हैं आजाद हेल्फ बेल फेयर सोसाइटी की जिसने आज जन्वानस के स्वास्त की समस्यां को ध्यार में रखते हुए एक निसुल्ग केम्प का आयोजन पातिमा होस्पिटल में किया जिसमें लगभग 500 मरीजों को देखा कारिक्रम के दोरान सोसाइटी के अध्यक्षा इमालदा परवीन, उपाध्यक्ष अंजना सक्षेना, डॉक्टर दरस्का अब्बास, डॉक्टर रूप किशोर, डॉक्टर सगोफा, अंबर के सासत कमलेश कुमारी, जूबी, शेहनाज, परवीन, आभा सक्षेना आदी सई वीगर्ण केम्प में उपस्तित रहें।